हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Good morning guys, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और उतनी अच्छी आपकी पढ़ाई भी चल रही होगी। आप सबको पता है कि हमने geography शुरू कर दिया है। एक क्लास हमने कल ले ली थी ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में, जिसको आप सबने बहुत प्यार दिया, आप बहुत अच्छे से पढ़े उसको, और आज हम उससे आगे की क्लास शुरू करते हैं ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बाद। देखो, geography या किसी भी सब्जेक्ट को जब पढ़ा जाए तो इम्पॉर्टेंट सिर्फ ये नहीं है कि आप उसको पढ़ें, इम्पॉर्टेंट ये बहुत ज़्यादा है कि आप उसको डेली टू डेली रिवाइज करते रहें। एक दिन करके, एक दिन छोड़ के दूसरे दिन जब आपकी क्लास होती है तब आप क्या करेंगे, जैसे जो आज क्लास हुई उसका रिवीजन आप आज की आज करेंगे और नेक्स्ट क्लास में मैं कोशिश करूंगा कि मैं पुरानी वाली क्लास को आपको रिवाइज करवा दूं क्लास में। इससे क्या होगा, आपका दो दिन में दो बार रिवीजन हो जाएगा। एक बहुत ही साइंटिफिक टेक्निक है जिसमें माना जाता है कि आपको सबसे पहला आपका रिवीजन जो होना चाहिए वो आपका पहला रिवीजन हो जाना चाहिए पहले 24 घंटे में। अगर आपने 24 घंटे के अंदर अपना पहला रिवीजन किया, इस समय आपका कौन सा रिवीजन होना चाहिए, पहला रिवीजन। दूसरा आपका रिवीजन हो जाना चाहिए 7 दिन के अंदर, ये आपका दूसरा रिवीजन हो जाना चाहिए। तीसरा जो आपका रिवीजन होना चाहिए वो हो जाना चाहिए आने वाले 30 दिनों के अंदर। इसके बाद जो आपका चौथा रिवीजन होगा वो 6 महीनों के अंदर हो जाना चाहिए, ये आपका चौथा रिवीजन होगा। और इसके बाद जब आपका एग्जाम होगा एक साल बाद, तभी आपका पांचवा रिवीजन होना चाहिए। देखो, कोशिश करना है हमको, ये जो थ्योरी जो मैंने आपको बताई है कि पहला रिवीजन, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा रिवीजन, तो एग्जाम से पहले आपने कितनी बार रिवीजन कर लिया? 5 बार। एक बार मैं आपको पढ़ाऊंगा, एक बार आप अपनी किताब से या नोट से पढ़ेंगे, और दूसरी बार जब क्लास दोबारा शुरू होगी तब मैं पिछली क्लास का आपको रिवाइज करवाते हुए चलूंगा। ऐसे टोटल आपके रिवीजन हो चुके हैं कितनी बार? 7 बार।
मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर किसी भी चीज को आपने सात बार रिवाइज कर लिया, जैसा मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूं, तो ऐसा कभी नहीं होगा कि एग्जाम में, ना ही प्री के एग्जाम में और ना ही मेंस के एग्जाम में आप वो कंसेप्ट या अगर कोई फैक्ट है तो वो उसको भूल जाएं, ऐसा कभी नहीं होगा। लेकिन बशर्त यहाँ पे क्या है कि आपको कितनी बार रिवीजन करना है, सात बार रिवीजन मेरे साथ दो बार, और आप अपने आप कितनी बार रिवीजन करेंगे, पांच बार। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा कि StudyIQ IAS Hindi माध्यम छात्रों के लिए पहली बार फाउंडेशन कोर्स लेके आया है, जो इसके नाम में फिर से मैं कहूँगा, जैसे geography में हम लोग तकनीक जो यूज़ करते हैं वही तकनीक आप यहाँ पे यूज़ करें। क्या नाम है कोर्स का? Foundation course. फाउंडेशन का मतलब क्या है? फाउंडेशन का मतलब ये है कि हम लोग यहाँ पे शुरू करेंगे ए से, एकदम बेसिक से, बहुत ही साधारण शब्दों से हम लोग शुरू करेंगे, ए से शुरू करेंगे और कहाँ तक लेके जाएंगे इसको, जेड तक लेके जाएंगे। जेड मतलब, जेड मतलब यह है कि लबासना के जितने करीब तक हम आपको ले जा सके हम आपको ले जाएंगे। देखिए हमारा काम यह है कि हम आपको रास्ता दिखाएं, वो रास्ता दिखाएं जिन रास्तों पे हम चलें, वो गलतियां आप ना करें जो गलतियां बहुत सारे और एस्पिरेंट करते हैं, उन सब से हम आपको बचाने की कोशिश करेंगे। इसीलिए इस कोर्स का नाम ही क्या रखा है हमने, फाउंडेशन कोर्स रखा है। कोर्स की जो ड्यूरेशन रहेगी वो करीब तेरह महीने चौदह महीने कोर्स की ड्यूरेशन रहेगी और कोर्स की जो वैधता है, जो वैलिडिटी है कोर्स की, वो दो साल तक वैलिड रहेगा। तो बिना किसी देरी के आप ये कोर्स ज्वाइन कीजिए और कोर्स ज्वाइन करते समय हमेशा याद रखिए कि आपको कोड कौन सा लगाना है, कोड लगाना है M B live. M B live जैसे आप कोड लगाएंगे तो क्या होगा, जो प्राइस है, जो इस मूल्य है इस कोर्स का, जो तीस हजार पाँच सौ है, वो घट के कितना हो जाएगा, अट्ठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये हो जाएगा। और मैं ये आपको आश्वास दिलाता हूँ, आश्वासन दिलाता हूँ कि इस कोर्स में जो जो फैकल्टीज आपको पढ़ाएंगी वो सब अपने क्षेत्र में महारथी हैं, वर्षों का अनुभव वो लेके आए हैं, खासकर जो UPSC का जो अनुभव जो आप लोगों को चाहिए वो आपको वो प्रोवाइड इस बैच से आपको वो प्रोवाइड कराएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम इस किताब की बात कर रहे थे, कल हमारी बात हुई हो गई थी कि मूलभूत सिद्धांत भूगोल के, ये हम किताब पढ़ रहे हैं। ये किताब आप लोगों ने कमेंट में बहुत बार पूछा कि किताब हमको कैसे मिलेगी, आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं अमेजन और फ्लिपकार्ट के थ्रू। मैं पुरानी वाली क्लास को एक बार रिवाइज करा देता हूं आज फिर से। हमने बात करी थी कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो क्या है, हमने बात करी थी कि ये दो शब्दों से मिलकर बना हुआ सब्जेक्ट है। पहला शब्द जो जियो है वो हमने देखा था कि वो शब्द हमने लिया है अंग्रेजी भाषा के एक शब्द जियोइड से, और दूसरा जो शब्द है ग्राफी वो हमने लिया है ग्राफोस से।
वो हमने लिया है ग्राफोस से। जियोइड की अगर हमने जब बात करी थी तो हमने देखा था जियोइड क्या है, जियोइड एक आकृति है, जियोइड एक आकृति है। इसको मैं हिंदी में आपको बताऊं तो हिंदी में इसी को हम बोलेंगे भू-आभ। भू-आभ और जियोइड की मैं बात करूं तो ये क्या होगा, भू-आभ और जियोइड एक प्रकार की आकृति है। किस प्रकार की आकृति होंगी ये? पृथ्वी के समान जो भी आकृति है उसको हमने नाम दिया जियोइड, या उसी को हमने नाम दिया भू-आभ। हमने कल बात करी थी कि भूआभ कैसी आकृति होती है, ऐसी आकृति जो ध्रुवों से कैसी हो, चपटी हो, और भूमध्य रेखा से कैसी हो, उभरी हुई हो, ऐसी कोई आकृति को हम क्या नाम देते हैं, जियोइड नाम देते हैं। हम आज से पहले पढ़ते आए थे कि पृथ्वी कैसी है, पृथ्वी है एक गोला है या गोलाकार आकृति है पृथ्वी की, लेकिन आज हमको पता चल चुका है कि पृथ्वी गोला नहीं है। अगर गोल होती तो ये जो आप देख रहे हैं उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पे ये जो चपटापन आप देख रहे हैं पृथ्वी का, ये नहीं होता, और भूमध्य रेखा के पास से पृथ्वी उभरी हुई नहीं होती। पृथ्वी की त्रिज्या हर जगह से कैसी होनी चाहिए थी अगर गोल होती तो ये बराबर, लेकिन हम आगे पढ़ेंगे कि पृथ्वी की त्रिज्या बराबर नहीं है। तो इसी विशेष आकृति का नाम हमने क्या दिया था, जियोइड या भूआभ। फिर हमने और बात जो करी थी वो हमने इसी शब्द पे आगे चर्चा करी थी, जो जो शब्द है जियो। मैंने बात बताया था आपको जियो का मतलब कुछ भी जो किससे रिलेटेड हो, किससे संबंधित हो, पृथ्वी से संबंधित, उस सब के आगे आपको क्या मिलेगा, जियो। हमने बात करी थी हमारे सब्जेक्ट की जो है geography या भूगोल। इसमें हमने एक और बात करी थी, अगर आपको याद हो तो हमने बात करी थी कि हम भूगोल में पृथ्वी की सतह के ऊपर की पढ़ाई जिस सब्जेक्ट में करते हैं उस सब्जेक्ट का नाम क्या है, geography. लेकिन अगर पृथ्वी के सतह के नीचे किस प्रकार की चट्टानें हमको मिल रही हैं, इन चट्टानों का अगर अध्ययन हमको करना है तो हमको एक दूसरे सब्जेक्ट पे जाना पड़ता है, जो, जो, जो कौन सा सब्जेक्ट है, जियोलॉजी। इसमें अगेन आपको वही शब्द वापस देखने को मिला, जियो। जियो अर्थात पृथ्वी। एक और हमने बात करी थी कि जब पृथ्वी की आकृति, पृथ्वी की त्रिज्या को हमको मापना था, पृथ्वी के व्यास को हमने माप नापना था, तो हमने एक नया सब्जेक्ट बनाया जिसको हमने नाम दिया ज्योमेट्री, या जिसको हम हिंदी में बोलते हैं ज्यामितीय। इसमें भी आपको वही शब्द वापस से दिख रहा है, जियो। तो आशा करता हूं आप रिवाइज कर पा रहे होंगे, कल की क्लास को कनेक्ट कर पा रहे होंगे कि जियो का मतलब यहाँ पे क्या था। फिर हम बात करें ग्राफी। ग्राफी जो शब्द है वो कौन सी शब्द से लिया गया है, वो शब्द है ग्राफोस। ग्राफोस का मतलब क्या है, हमको क्या करना है यहाँ पे, हमको यहाँ पे पढ़ाई करनी है, हमको यहाँ पे अध्ययन करना है, टू स्टडी, अध्ययन करना। तो किसका अध्ययन करना है हमको geography में, हमको geography में पृथ्वी का अध्ययन करना है। तो क्या पूरी पृथ्वी का अध्ययन करना है ऊपर और नीचे से सतह के? नहीं, हमको सतह के ऊपर का अध्ययन जिस सब्जेक्ट में करना है वो सब्जेक्ट कौन सा है आपका, geography सब्जेक्ट है। हमने बात करी थी कि सबसे पहले हम लोग कौन सा सेगमेंट शुरू करने वाले हैं, भौतिक भूग, भौतिक भूगोल।
जिसमें हम लोग कुछ भौतिकी की चीजें हम पढ़ेंगे। इसमें हमको चार अध्याय पढ़ने हैं। पहला अध्याय आपने पढ़ा भू आकृति विज्ञान, दूसरा हमने पढ़ा समुद्र विज्ञान, तीसरा जलवायु विज्ञान और चौथा आर्थिक भूगोल। हमने कल भी मैं आपको बता रहा था कि जो तीन अध्याय शुरू किए, भू आकृति, समुद्र विज्ञान और जलवायु विज्ञान, ये आपके क्या बनाएंगे, ये आपके कंसेप्ट बनाएंगे। इनके ऊपर चल के ही हम भारत का भूगोल पढ़ेंगे, इन्हीं के ऊपर हम लोग विश्व का भूगोल पढ़ेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट इसी से हम लोग क्या पढ़ने की कोशिश करेंगे, आर्थिक भूगोल। यहाँ पे हो सकता है आपको ये चार अलग अलग दिख रहे हों, लेकिन इन रियलिटी ये चारों जुड़े हुए हैं, ये चारों जुड़े हुए हैं। आप किसी एक को बिना किसी दूसरे के नहीं पढ़ सकते, इसीलिए हमने चारों को एक साथ रखा है। इसके आगे हमने बात करी थी हमारा पहला अध्याय जिसका नाम है ब्रह्मांड की उत्पत्ति। हमने बात करी थी कि ब्रह्मांड क्या होता है। ब्रह्मांड एक ऐसा स्पेस, एक ऐसी खाली जगह है जिसमें बहुत सारे क्या हैं, तारे आपको मिलेंगे, बहुत सारी आकाशगंगाएं आपको देखने को मिलेंगी, बहुत सारे ग्रह आपको देखने को मिलेंगे, बहुत सारे उपग्रह आपको देखने को मिलेंगे, बहुत सारे क्षुद्र ग्रह आपको देखने को मिलेंगे। हम आगे पढ़ेंगे कि ये सब क्या होते हैं, लेकिन इन सब का एक समूह क्या कहलाता है, ब्रह्मांड कहलाता है। जैसा चित्र में आप देख पा रहे हैं, बहुत सारी आकाशगंगाएं आपको दिख रही हैं, बहुत सारे तारे आपको दिख रहे हैं और बहुत सारे सौर मंडल आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, बहुत सारे नक्षत्र मंडल आपको यहाँ दिख रहे हैं, बहुत सारे तारा मंडल आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। इन सब का समूह, अगर इन सबको एक साथ हम जोड़ दें तो हम उसको किस नाम से जानेंगे, ब्रह्मांड के नाम से जानेंगे। इसके बाद हमने पढ़ा था कि ब्रह्मांड के बारे में अगर हमको पढ़ना है तो हम दो प्रकार से ब्रह्मांड को पढ़ सकते हैं। पहला जो दृष्टिकोण जो पुराने लोगों ने विकसित किया, वो किसको केंद्र में मानते हुए विकसित किया गया था, वो पृथ्वी को केंद्र में मानते हुए विकसित किया गया दृष्टिकोण क्या कहलाता है, पृथ्वी केंद्रित दृष्टिकोण। दूसरे की हम बात करें सूर्य केंद्रित दृष्टिकोण, ये जिसको आधुनिक कहा जा सकता है, आधुनिक दृष्टिकोण इसमें से कौन सा है, सूर्य केंद्रित दृष्टिकोण। हमने बात करी थी पृथ्वी केंद्रित दृष्टिकोण क्या है, ऐसा दृष्टिकोण या ऐसी मान्यता जिसमें ये माना जाता है कि कौन केंद्र में है, केंद्र में है पृथ्वी और इसके चारों तरफ बाकी ग्रह, बाकी उपग्रह और हमारा सूर्य इसके चारों तरफ चक्कर लगा रहा है। हमारी बात हुई थी कि गैलीलियो ने जब टेलीस्कोप की खोज की, टेलीस्कोप क्या करता है बेसिकली, टेलीस्कोप का काम होता है जो बहुत दूर है उसको पास हम कैसे देख सकें, ये काम होता है टेलीस्कोप का। तो जब गैलीलियो ने टेलीस्कोप की खोज की तो उसने पाया कि पृथ्वी किसके चारों तरफ चक्कर लगा रही है, पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रही है। तो कौन सा दृष्टिकोण सही नहीं निकला, पृथ्वी केंद्रित दृष्टिकोण सही नहीं है। इसके बाद हमने बात करी थी सूर्य केंद्रित दृष्टिकोण, जो हम बचपन से पढ़ते आए कि हमारे सौर मंडल के केंद्र में कौन स्थित है, सूर्य मंडल के केंद्र में सूर्य स्थित है और सूर्य के चारों तरफ कौन चक्कर लगा रहे हैं, सूर्य के चारों तरफ ग्रह और उपग्रह चक्कर लगा रहे हैं। ग्रह किसके चारों तरफ लगा रहे हैं, ग्रह सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं और अगर उस ग्रह का कोई उपग्रह है तो वो उपग्रह उस ग्रह के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है। हमने बात करी थी जैसे चंद्रमा, चंद्रमा क्या है, चंद्रमा पृथ्वी का एक उपग्रह है।
वो किसके चारों तरफ चक्कर लगाएगा? वो पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाएगा। और पृथ्वी किसके चारों तरफ चक्कर लगाएगी? सूर्य के। तो यहाँ पे केंद्र में किसको रखना है? हमेशा सूर्य को केंद्र में रखना है। बचपन से हम लोग ये चित्र देखते आने हैं कि बीच में सूर्य और इसके चारों तरफ चक्कर लगाते हुए ग्रह। हमने बात करी थी कि ये जो चक्कर लगाने का काम है ये कैसे होता है। इसके लिए हमने दो कुछ बलों के बारे में पढ़ा था। अब याद होगा हमने पढ़ा था पहला गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल। इसमें हमने बात करी थी गुरुत्वाकर्षण बल दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, जिसमें हमारे लिए जो प्रमुख शब्द है वो क्या है? आकर्षण। आकर्षण का मतलब अगर ब्रह्मांड में कोई भी दो वस्तुएं मौजूद हैं, चाहे वो कितनी भी दूर हो, वो दोनों एक दूसरे पे एक बल लगा रही हैं और वो बल कैसा है? एक दूसरे को आकर्षण करने का बल, एक दूसरे को आकर्षित करने के लिए वो बल लगा रही हैं। जैसे ऐसा बल जो मेरे को आपको समीप लाने की कोशिश कर रहा है वो कैसा बल है? गुरुत्वाकर्षण बल है। तो पृथ्वी और सूर्य के बीच में या मंगल और सूर्य के बीच में भी ये बल लग रहा होगा, वो कौन सा बल होगा? गुरुत्वाकर्षण बल। इसके बाद हमने बात करी थी दो और बलों की, जिसको हमने नाम दिया था, अगर आपको याद हो, ये एक कक्षा है, ये सूर्य है, सूर्य केंद्र पे स्थित है। केंद्र की तरफ जब ग्रह घूम रहा है अपनी कक्षा में तो केंद्र की तरफ एक बल लग रहा होगा, जिसका नाम क्या होगा? अभिकेंद्रीय बल। और जो केंद्र से दूर की ओर लग रहा होगा वो कौन सा बल होगा? वो होगा अपकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल। आपको वो एग्जाम्पल याद आ रहा होगा जो मैंने कल आपको बताया था कि अगर हम रस्सी से एक पत्थर बांध के उसको जोर जोर से घुमाएं और अचानक से उसको छोड़ दें तो क्या होगा? वो पत्थर कहीं दूर जाके गिरेगा। क्यों? क्योंकि उस पर क्या ज्यादा होगा उस समय? अपकेंद्रीय बल। लेकिन जब वो रस्सी आपके हाथ में है तब अभी उस पर कौन सा बल लग रहा है? अभिकेंद्रीय बल। इसी प्रकार जब सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी कक्षा में घूम रही है, वो परिक्रमा जब लगा रही है तो उस पर कौन कौन से बल लग रहे हैं? अपकेंद्रीय, अभिकेंद्रीय और गुरुत्वाकर्षण बल। अभी कौन सा बल ज्यादा होगा वहां पे? अभिकेंद्रीय बल। वैसे अगर आप भौतिकी से थोड़ा सा भी रिलेशन रखते हैं, अगर आप साइंस बैकग्राउंड से, तो आपको पता होगा ये दोनों बल कहीं ना कहीं क्या होंगे वहां पे? बराबर होंगे। अगर ये बराबर नहीं होंगे तो क्या होगा? अभिकेंद्रीय बल अगर ज्यादा हो गया तो पृथ्वी क्या होगी? केंद्र की तरफ चली जाएगी। अगर अपकेंद्रीय बल ज्यादा हो गया तो पृथ्वी कहाँ चली जाएगी? सूर्य से दूर चली जाएगी। इसके बाद हमने जो बात करी थी वो हमने कंपैरिजन देखा था दोनों के डायग्राम का। ये जो है यह है सूर्य केंद्रित दृष्टिकोण और ये जो है वो है पृथ्वी केंद्रित दृष्टिकोण, जिसमें सूर्य को बीच में रखा गया है वो सूर्य केंद्रित और जिसको पृथ्वी को केंद्र में रखा गया है वो पृथ्वी केंद्रित दृष्टिकोण। इसके बाद हमने बात करी थी उस सिद्धांत की जिससे हम ब्रह्मांड की उत्पत्ति का पता लगाते हैं और जो वैज्ञानिकों द्वारा या जो ज्योग्राफर्स भूगोलवेत्ताओं द्वारा सबसे सटीक जो अभी तक सिद्धांत माना गया है उसको हमने नाम दिया था बिग बैंग सिद्धांत। बिग बैंग क्या था? बिग बैंग कुछ नहीं था, बिग बैंग एक विस्फोट था। आज से कितने अरब वर्ष पूर्व हुआ था ये? तेरह दशमलव आठ अरब वर्ष पूर्व ये हुआ था। आपको याद आ रहा होगा, एक छोटा बिंदु था जिसका द्रव्यमान बहुत ज्यादा था, उसका आयतन बहुत ज्यादा था और छोटी सी जगह में इतना सारा द्रव्यमान और इतना सारा आयतन था, तो इसका क्या ज्यादा हो गया था? इसका ज्यादा हो गया था तापमान। इतने अधिक तापमान को ये क्या सह पाया? ये सह नहीं पाया। तो क्या हुआ? इसमें विस्फोट हुआ और ये बहुत सारे छोटे-छोटे अनगणित टुकड़ों टुकड़ों में क्या हो गया? टूट के अलग हो गया। साथ में जब ये टुकड़े अलग हुए तो साथ में बहुत सारे क्या इसके साथ निकले? बहुत सारे धूल के कण। इन धूल के कण और इन टुकड़ों के बीच में भी कौन सा बल लग रहा था? गुरुत्वाकर्षण बल, अभिकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल, ये तीनों बल इसमें लग रहे थे। आपको याद होगा इन्हीं ग्रह, इन्हीं टुकड़ों से आगे चल के हमने क्या बनाए थे? हमारे ग्रह बनाए थे। याद आया आपको? निहारिका हमने जो बनाई थी वो यहीं से बनी थी, जिसको हमने नेबुला भी नाम दिया था। तो ये वो सिद्धांत था जिसको क्या नाम दिया गया? बिग बैंग सिद्धांत। अच्छा, कल एक और नाम इसका आपको बताया था, वो क्या था? वो नाम था एकाकी, क्योंकि एक बिंदु से इसमें क्या है, आपको क्या दिख रहा है? एक। यहाँ पे भी पृथ्वी, पृथ्वी या पूरा ब्रह्मांड में कहूं तो पूरा ब्रह्मांड कहाँ से निकला है? एक छोटे से बिंदु से निकला है। तो इसलिए सिद्धांत का नाम रखा गया एकाकी सिद्धांत। मैंने आपको बताया था कि ये डायग्राम आपको अपनी कॉपी में बना लेना है। महाविस्फोट जिसको हम बिग बैंग भी कहते हैं, उसके बाद बहुत सारी ऊर्जा का उत्सर्जन हुआ। पहला जो परमाणु बना वो कब बना? तीन लाख वर्ष बाद। उसके बाद कुछ सौ मिलियन वर्ष बाद क्या हुआ? पहली आकाशगंगा बनी। आकाशगंगा क्या होता है? जिसमें बहुत सारे आपको सौर मंडल देखने को मिलेंगे, जिसमें बहुत सारे तारे आपको देखने को मिलेंगे, बहुत सारे ग्रह आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद ब्रह्मांड का विस्तार होने लगा। हमने कल एक एग्जाम्पल भी देखा था कि हमने गुब्बारे में बहुत सारे छोटे-छोटे बिंदु अगर लगा दिए, अभी उनके बीच की दूरी बहुत कम है, लेकिन जैसे जैसे हम उसमें हवा बढ़ते जाएंगे उन दोनों के बीच की जो दूरी है वो लगातार बढ़ती जाएगी, विस्तार होता जाएगा। तो इसी प्रकार किसका विस्तार हो रहा है? आज तक हमारे ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है। और उसके बाद हमने देखा था करीब नौ अरब वर्ष पूर्व किसका निर्माण होना शुरू हुआ? सौर मंडल का, और बाद में पृथ्वी बनी यहाँ पे। ठीक है, इसी प्रकार लगातार किसका विस्तार होता जा रहा है? ब्रह्मांड का विस्तार होता जा रहा है। मैं फिर से कहूंगा, ये जो आपको चित्र दिख रहा है स्क्रीन पे वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपकी कॉपी में होना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं, हम बात कर रहे थे आकाशगंगा की, मंदाकिनी की हम बात कर रहे थे। हमारी जो आकाशगंगा है मंदाकिनी, जिसको मिल्की वे गैलेक्सी भी कहते हैं, ये उसका चित्र है। इसके बाद हमने बात करी थी कि इसकी आकृति कैसी है। इसकी आकृति है सर्पिल आकार की आकृति, सर्पिल आकार या जिसको इंग्लिश में बोला जाता है स्पाइरल।
तो सर क्या स्पाइरल के अलावा भी कोई आकृति हो सकती है आकाशगंगा की? हाँ बिल्कुल हो सकती है। सर कौन सी हो सकती है? हमने बात करी थी अंडाकार, इसकी आकृति और क्या हो सकती है? अंडाकार। क्या कोई ऐसी आकाशगंगा भी है जिसकी आकृति ना तो अंडाकार है ना ही स्पाइरल है? तो हाँ, ऐसी भी आकाशगंगाएं होती हैं जिनकी आकृति ना तो अंडाकार है और ना ही सर्पिल आकार की है। उन आक, उन आकाशगंगा को हम किस किस प्रकार की कहेंगे? अनियमित आकार की आकाशगंगा। नेक्स्ट चलते हैं। फिर हमने बात करी थी सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो टॉपिक था वो था तारे। तारा का जीवन कैसा होता है, एक तारा कैसे पैदा होता है और कैसे मृत्यु की तरफ आगे आगे बढ़ता है। अच्छा, तारा पढ़ने से पहले अगर आपको याद हो तो हमने बात करी थी कि तारा सबसे पहले क्या बनेगा? निहारिका बनेगा। तारा क्या बनेगा? निहारिका। निहारिका क्या था? आपको फिर से वो बिग बैंग वाली डायग्राम याद आना चाहिए कि जहां पे छोटे छोटे टुकड़े थे और आसपास धूल के कण, ये धूल के कणों पे जब बहुत सारा बल लगता है तो ये धूल के टुकड़े किसमें परिवर्तित हो जाएंगे? ये परिवर्तित हो जाएंगे धूल के बादल में। एक बादल चारों तरफ बन जाएगा, वो बादल आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और इसी चीज को हम लोग क्या कहते हैं? निहारिका। क्या कहते हैं? निहारिका। जब निहारिका ये जब धूल के बादल आसपास घूमने लगेंगे तो क्या होगा? इसमें कौन सा बल ज्यादा लगना शुरू हो जाएगा? यहाँ पे अभिकेंद्रीय बल लगना शुरू हो जाएगा और अभिकेंद्रीय के साथ यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल भी लगना शुरू होगा। इससे क्या होगा, जो इस धूल के बादल में जो धूल के कण होंगे वो किसके पास आ जाएंगे? इस छोटे टुकड़े के पास आना शुरू कर देंगे। और क्या बनना शुरू हो जाएगी यहाँ पे? कोर। कोर बनना यहाँ पे शुरू हो जाएगी। जब ये कोर बनना यहाँ पे शुरू हो जाएगी तो ये निहारिका किसमें बदल जाएगी? ये निहारिका बदल चुकी है आदि तारा में। इसका मतलब ये नेबुला, ये नेबुला अब किसमें बदल चुका है? ये बदल चुका है प्रोटो स्टार में। तो निहारिका तारे की कौन सी अवस्था थी? निहारिका तारे की गर्भावस्था। उसके बाद तारा पैदा हो चुका जिसपे हमने नाम रखा आदि तारा। उसके बाद धूल के कण और पास में आएंगे, कौन कौन से बल के कारण? अभिकेंद्रीय बल और गुरुत्वाकर्षण के कारण, और वो किसमें बदल जाएगा? लाल दानव तारा। इस समय इसके पास सबसे ज्यादा क्या होगी? इस समय इसके पास सबसे ज्यादा होगी कौन सी गैस? Hydrogen gas. जैसे जैसे तारा आगे बढ़ेगा या तारे का जीवन जैसे जैसे बढ़ेगा, ये हाइड्रोजन किसमें तब्दील होना शुरू हो जाएगी? हीलियम में तब्दील होना शुरू हो जाएगी। अब इस लाल दानव तारे का आगे क्या होगा, ये किस बात पे निर्भर करता है? ये इस बात पे निर्भर करता है कि इसका द्रव्यमान क्या है। अगर इसका द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से कम या सूर्य के द्रव्यमान के बराबर है तो ये किसमें बदलेगा? ये बदलेगा श्वेत वामन तारे में, या जिसको मैं कहूँ सफेद बौना तारा। ये सफेद बौना तारा बिल्कुल बुजुर्ग अवस्था है, जहाँ पे करीब करीब बहुत अस्सी से सत्तर प्रतिशत जो भी हाइड्रोजन है वो किसमें बदल चुकी है, अब इसकी हीलियम में बदल चुकी है, और यहाँ पे सबसे ज्यादा रोशनी दे रहा होगा। और, और उसके तुरंत बाद ये किसमें बदलेगा, काले बौने तारे में, और ये इसकी क्या है, मृत्यु है। तो सूर्य, अगर सूर्य की मृत्यु कभी होगी, जो होगी निश्चित ही, वो किसमें बदलेगा हमारा सूर्य, काले बौने तारे में। क्या सूर्य कभी ब्लैक होल बन सकता है? हमने बात करी थी सूर्य कभी भी ब्लैक होल नहीं बन सकता। अगर इस लाल दानव तारा का जो द्रव्यमान है वो सूर्य के द्रव्यमान से काफी अधिक होगा तो किसमें बदलेगा, सुपरनोवा में। यहाँ पे भी फिर से वही काम हो रहा होगा जो यहाँ पे हुआ था। किस, क्या किसमें बदल रहा होगा, हाइड्रोजन किसमें बदल रही होगी, हीलियम में बदल रही होगी। फिर से अगर द्रव्यमान कम है तो किसमें बदलेगा, न्यूट्रॉन तारे में, और द्रव्यमान अगर ज्यादा है तो किसमें बदलेगा, ब्लैक होल में कन्वर्ट हो जाएगा। ये बातें हो चुकी थी। इसके बाद हमने बात करी थी नक्षत्र मंडल और तारामंडल, एक निश्चित आकृति एक निश्चित दिशा में, जिसका प्रयोग हम किसमें किया करते थे, नौवहन के लिए किया करते थे। उसमें हमने बात करी थी एक ध्रुव तारा जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कौन से दिशा को हमको बताता है, वो उत्तर की दिशा में बताता है। इसके बाद बहुत सारे तारामंडल हैं, ये एनसीईआरटी में और StudyIQ की किताब में बहुत अच्छे से दिया हुआ है, तो आप एक बार इसको देख लेना। आगे चलते हैं, हमने बात करी थी, हम पहुंचे थे सौर मंडल में। आज हम लोग यहीं से शुरू करने वाले हैं सौर मंडल। सौर मंडल क्या है? सूर्य का परिवार। सूर्य का परिवार अर्थात ऐसे ग्रह और ऐसे उपग्रह या ऐसे क्षुद्र ग्रह जो सूर्य के चारों तरफ एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगा रहे हैं, वो सब किसमें आएंगे, सौर मंडल में। यहाँ पे गौर करने की बात है निश्चित कक्षा, तो क्या सिर्फ निश्चित कक्षा वाले ही ग्रह, उपग्रह या क्षुद्र ग्रह आएंगे? नहीं, ऐसा कोई भी हो सकता है जिसकी निश्चित कक्षा हो या जिसकी निश्चित कक्षा ना हो। लेकिन यहाँ पे शर्त क्या है? शर्त सिर्फ ये है कि वो किसके चारों तरफ चक्कर लगाने चाहिए, वो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हों। आपको पता होगा कि कुछ हमारे पास बौने ग्रह भी हैं। बौने ग्रह क्या होते हैं? वो ग्रह तो होते हैं, ग्रह मतलब उनका कोई आकार तो होता है, लेकिन उनकी क्या नहीं होती है, कोई उनकी निश्चित कक्षा नहीं होती। ऐसे ग्रहों को हम क्या कहते हैं, बौने ग्रह कहते हैं। तो फिर ग्रह क्या होते हैं? जो बौने ग्रह के पास नहीं होगा वो सब किसके पास होगा, ग्रह के पास होगा। ग्रह के पास अपना एक आकार होगा, आकार के साथ उनकी क्या होंगी, कुछ निश्चित कक्षाएं होंगी। ये जो आपको सफेद लाइनें दिख रही हैं ये सब क्या है, इनकी कक्षाएं हैं। ये जो आपको सामने दिख रहे हैं कुछ ग्रह हैं। सबसे पहले हमको पता है सूर्य के सबसे निकट कौन सा ग्रह है, बुध। बुध के बाद कौन सा ग्रह आपको मिलेगा, शुक्र। शुक्र के बाद तीसरे नंबर का ग्रह है जो है पृथ्वी। पृथ्वी के बाद मंगल। मंगल के बाद हम जैसे आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे हमको एक पट्टी मिलती है जिनको क्षुद्र ग्रह की पट्टी कहते हैं। मैं आगे आपको बताऊंगा कि इनका निर्माण कैसे हुआ, लेकिन आपको याद रखना है ये क्षुद्र ग्रह की पट्टी किस किस के बीच में मिलेगी? मंगल ग्रह के बीच में और बृहस्पति के बीच में। बृहस्पति आपको मिलेगा, बृहस्पति के बाद आपको शनि मिलेगा, शनि के बाद आपको यूरेनस मिलेगा और यूरेनस के बाद आपको नेपच्यून मिलेगा। ये कुछ ग्रह हैं, आठ ग्रह जो हमारे सौरमंडल में, इसके अलावा कुछ बौने ग्रह हैं, पाँच बौने ग्रह हमारे पास हैं और अनगणित क्या है, क्षुद्र ग्रह हमारे पास हैं हमारे सौरमंडल में। सौरमंडल में सबसे प्रमुख क्या है? उसका तारा। तारा देखो, सौरमंडल में सब ग्रह या उपग्रह किसके चारों तरफ चक्कर लगाएँगे? किसी तारे के चारों तरफ चक्कर लगाएँगे। और हमारे सौरमंडल का तारे का नाम क्या है? हमारे सौरमंडल के तारे का नाम है सूर्य। इसके चारों तरफ अगर कोई निश्चित कक्षा में चक्कर लगा रहा है तो उसको आप क्या नाम दोगे? उसको आप नाम दोगे ग्रह। अगर किसी के पास कोई निश्चित कक्षा नहीं है, वो एक बार यहाँ से चक्कर काट चुका है, एक बार यूँ चक्कर काट चुका है, तो इसका मतलब इसके पास कोई निश्चित कक्षा नहीं है, तो इसको आप क्या नाम दोगे? इसको आप नाम दोगे बौना ग्रह। इसके पास क्या नहीं है? अपनी निश्चित कक्षा नहीं है। इसके अलावा कोई और जो बहुत बड़े नहीं है, जिनका आकार बहुत बड़ा नहीं है, उनको आप क्या बोलोगे? उनको आप नाम दोगे क्षुद्र ग्रह। आशा करता हूं यहां तक आप समझ पा रहे होंगे कि हमारे सौरमंडल में क्या-क्या मौजूद है। बीच में क्या है? सूर्य। अच्छा, फिर से एक बात, हालांकि UPSC अभी ये सवाल नहीं पूछती, 2013 से पहले जब डायरेक्ट सवाल पूछती थी तभी आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए कि सूर्य क्या है। सूर्य एक है तारा। तो सूर्य का निर्माण भी बिल्कुल वैसे ही हुआ है, बिल्कुल वैसे मतलब सूर्य भी सबसे पहले क्या बना था? सूर्य भी सबसे पहले बना था निहारिका, या जिसको मैं बोलूं नेब्यूला। नेब्यूला के बाद ये क्या बना? आदि तारा, या मैं कहूं प्रोटो स्टार। प्रोटो स्टार के बाद क्या बना? लाल दानव तारा, या इसी को मैं कह सकता हूं रेड जियांट स्टार। चूंकि इसका द्रव्यमान सूर्य के बराबर है तो ये किसमें परिवर्तित होगा? ये परिवर्तित हुआ श्वेत वामन तारे में। और जब इसकी मृत्यु होगी तो ये किसमें परिवर्तित होगा? काला बौना तारा। तो ये सूर्य का जीवन काल होगा, उसके जन्म से लेके उसकी मृत्यु तक। सूर्य कहाँ स्थित है? हम सबको पता है सूर्य किसके केंद्र में स्थित है? हमारे सौर मंडल के केंद्र में क्या स्थित है? सूर्य स्थित है। अच्छा, हमको ये पता है कि बिग बैंग कब हुआ था? बिग बैंग का जो विस्फोट है वो कब हुआ था? तेरह दशमलव आठ अरब वर्ष पूर्व। और हमारे सूर्य का निर्माण कब हुआ? हमारे सूर्य का निर्माण हुआ है पांच अरब वर्ष पूर्व। ये सवाल कई बार स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन ने पूछा हुआ है कि सूर्य का निर्माण कब हुआ है। तो सूर्य का निर्माण आपको पता होना चाहिए, इतने साल बाद बिग बैंग हुआ तेरह दशमलव आठ और सूर्य का निर्माण, सूर्य बन के जब तैयार हुआ वो हुआ पांच अरब वर्ष पूर्व। देखो सूर्य, सूर्य में भी हम पढ़ेंगे बहुत सारी परतें पाई जाती हैं, कुछ बाहरी परतें होती हैं, कुछ आंतरिक परतें होती हैं। और केंद्र के पास, ये केंद्र होगा सूर्य का, इस केंद्र के आसपास अगर आप सूर्य का तापमान देखोगे तो ये आपको मिलेगा पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस। कितना मिल रहा है ये? पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस। अब ये पंद्रह मिलियन क्या होता है? देखो एक मिलियन में आपको मिलेंगे दस लाख, तो पंद्रह मिलियन में कितने होंगे आप अंदाजा लगा सकते हैं। पृथ्वी का, या मैं बात करूं जहां पे आप रहते हैं वहां गर्मियों में अधिकतम तापमान, अगर मैं भारत की बात करूं तो करीब करीब राजस्थान में अगर मैं तापमान की बात करूं जहां थार का जो मरुस्थल है वहां पे तापमान आपको देखने को मिलेगा अड़तालीस उनचास डिग्री तक। ये भी बहुत गर्मी में अड़तालीस उनचास डिग्री, जिसको हम बहुत गर्मी कहते हैं। सूर्य के पास केंद्र में कितना तापमान आपको मिल रहा है? पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस, और एक मिलियन में है दस लाख। तो आप समझ सकते हैं कि सूर्य के केंद्र में कितना तापमान आपको देखने को मिलेगा। तो क्या सूर्य की सतह पे भी इतना तापमान है? नहीं, सूर्य की सतह पे तापमान कम हो जाता है। सूर्य की सतह पे तापमान आपको मिलेगा करीब साढ़े पांच हजार डिग्री सेल्सियस के आसपास। इसके बाद आगे की बात करें और सूर्य के बारे में हम बात करते हैं। जैसा कि देखा हमने, सूर्य किससे बना हुआ है? सूर्य में भी बहुत सारी परतें पाई जाती हैं। पृथ्वी पे भी हम पढ़ेंगे बहुत सारी परतें पाई जाती हैं। सूर्य की परतों को वैज्ञानिकों ने मूलतः दो भागों में विभाजित किया है। पहली है आंतरिक परतें और दूसरी है बाहरी परतें। फिर से नाम, नाम पे अगर जाएंगे, आंतरिक, जो परतें अंदर की ओर हैं उनको आप कैसी परतें कहोगे? आंतरिक। और जो परतें बाहर की तरफ हैं उनको आप कौन सी परतें कहोगे? बाहरी परतें। अगर मैं आपसे पूछूं कि ऐसी परतें जो केंद्र के पास आपको देखने को मिलेंगी वो कौन सी होंगी? वो बिल्कुल कौन सी परतें होंगी? आंतरिक परतें। और ऐसी परतें जो केंद्र से काफी दूर होंगी वो कौन सी परतें होंगी? बाहरी परतें।
आपने सेब खाया है, सेब को छिलका हमने सेब का अगर छिलका आपने निकाला तो एकदम बाहर जो आपको दिख रहा है सेब और सेब जो आपको दिख रहा है और जो सेब का छिलका आपने हटाया है वो कैसी परत थी? वो उसकी बाहरी परत थी। और जैसे जैसे सेब के बीज के आप करीब पहुंचते जाएंगे, आप कौन सी परतों के पास पहुंच रहे हैं? आंतरिक परतों के पास पहुंच रहे हैं। तो सूर्य में भी बिल्कुल वैसा होता है, केंद्र के पास जो परतें हैं वो कैसी परतें होंगी? आंतरिक परतें। और जो केंद्र से दूर परतें हैं वो कैसी परतें होंगी? बाहरी परतें। अच्छा, इसी बात से हम लोग ये अंदाजा लगा सकते हैं, हमने पढ़ा कि तापमान सर्वाधिक सूर्य का कहाँ रहेगा? केंद्र के पास रहेगा, जो कितना होता है? करीब करीब 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस के आसपास वो तापमान होता है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन सी परतों का तापमान सर्वाधिक होगा, आंतरिक परतों पे तापमान सर्वाधिक होगा या बाहरी परतों पे तापमान सर्वाधिक होगा, तो मेरे हिसाब से आप जवाब दे पा रहे हैं कि तापमान कहाँ पे ज्यादा होगा? आंतरिक परतों के पे तापमान सर्वाधिक होगा। यहां तक कोई डाउट? आशा करता हूं यहां तक आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अब बात करते हैं आंतरिक परतों की, केंद्र के पास जो परतें हैं। केंद्र के पास जो परतें हैं, सबसे पहले जो केंद्र के बिल्कुल निकट जो परत है उसको आप क्या बोलोगे? उसको आप बोलोगे कोर। हम याद कर पा रहे हो आप, निहारिका में, निहारिका से जब आदि तारा बना था तो वो जो धूल के जो बादल थे, उसके जो कण थे वो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, अभिकेंद्रीय बल के कारण पास आ रहे थे और क्या बना रहे थे? कोर बना रहे थे। वो कहाँ बन रही थी? एकदम केंद्र के पास बन रही थी। तो बनी यहाँ पे कोर। कोर के बाद आपको मिलेगा विकिरण क्षेत्र। मैं आगे फिर से आपको बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे भी नाम से एकदम क्लियर हो रहा है कि यहाँ पे क्या निकल रहे होंगे, बहुत सारे विकिरण निकल रहे होंगे। विकिरण क्या होता है? देखो, ऊष्मा एक जगह से दूसरी जगह आपको पहुंचानी है तो इसके बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। बहुत सारे तरीकों में से एक तरीका होता है विकिरण, या जिसको मैं अंग्रेजी भाषा में कहता हूँ रेडिएशन। रेडिएशन भी क्या होता है, एक जगह से अगर ऊष्मा दूसरी जगह मेरे को पहुंचानी है तो वो किसके माध्यम से मैं पहुंचा सकता हूँ? विकिरणों के माध्यम से पहुंचा सकता हूँ। एक और तरीका भी होता है ऊष्मा को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का, संवहन। संवहन क्षेत्र सूर्य में आपको पाया जाएगा, जो आंतरिक परतों में सबसे आखिरी परत है वो कौन सी परत होगी? संवहन क्षेत्र परत होगी। तो तीन परत हुई आंतरिक, पहली है जो केंद्र के बिल्कुल पास आपको मिलेगी जो होगी कोर, जो केंद्र से थोड़ा दूर आपको मिलेगी जहां पे ऊष्मा का उत्सर्जन हो रहा होगा और ऊष्मा के उत्सर्जन को एक जगह से दूसरी जगह ले जा रहा जा रहा होगा किसके माध्यम से? विकिरणों के माध्यम से। और तीसरी जो आपको लास्ट की आंतरिक परत मिलेगी वो होगी संवहन क्षेत्र। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं बाहरी परतों की। बाहरी परतें वो तीन परत थी और यहाँ पे आपको चार परत देखने को मिलेंगी। बाहरी परत में संवहन क्षेत्र के बाद आपको सबसे पहले मिलेगा प्रकाश मंडल, प्रकाश मंडल के बाद आपको मिलेगा वर्ण मंडल, वर्ण मंडल के बाद आपको देखने को मिलेगा संक्रमण क्षेत्र।
और लास्ट में जिससे शायद अब हम सबको बहुत डर लगता है जिस नाम से, वो नाम क्या है? कोरोना। तो कोरोना सूर्य की एक बाहरी परत का नाम है जिसको कहा जाता है कोरोना। ये वो वाला कोरोना नहीं है जिसको हम रोग के नाम से जानते हैं, वो कोरोना अलग है और ये कोरोना अलग है। लेकिन अब नाम से ही डर लगने लगा है तो ये वही नाम है जिससे हम सबको डर लग रहा है। और कभी याद करना हो कौन कौन सा है तो आराम से। कोरोना कैसे होता? कोरोना एक संक्रमण संक्रमण से फैलने वाला रोग था, तो सबसे लास्ट में कोरोना, कोरोना संक्रमण, संक्रमण से पहले वर्णमंडल और वर्णमंडल से पहले आपको मिलेगा प्रकाश मंडल। प्रकाश मंडल नाम से आपको बता रहा है कि यहाँ से आपको क्या मिल रहा होगा, प्रकाश मिल रहा होगा। अब एक एक करते हैं इन परतों को आगे की ओर पढ़ते हैं। अगेन चित्र बहुत इंपॉर्टेंट, ये है सूर्य की कुछ परतें जो आपको पता होनी चाहिए, जो हमने अभी पढ़ी भी और आगे भी हम पढ़ेंगे। सूर्य की परतें एकदम केंद्र में आपको दिख रहा है जिसको हम आंतरिक क्षेत्र भी बोल सकते हैं या कोर जिसकी बात करिए। उसके बाद हमने देखा विकिरण क्षेत्र आपको मिलेगा, संवहन क्षेत्र आपको मिलेगा, या जिसको हम यहाँ पे प्रकाश मंडल बोल रहे हैं उसी को इंग्लिश में हम बोलते हैं फोटोस्फीयर। फिर आपको मिलेगा वर्णमंडल और फिर आपको मिलेगा कोरोना। ये डायग्राम आपकी कॉपी में होना चाहिए। देखो UPSC में क्या होगा, आप आप में से बहुत सारे लोग मुझसे क्लास लेंगे और अभी कुछ लोग देख रहे होंगे, आने वाले टाइम में भी बहुत सारे लोग इस क्लास को देखेंगे। तो जो मैं समझा रहा हूँ वो आप सब समझ जाएंगे, है ना। लेकिन जब आप मेंस में, मुख्य परीक्षा में जब आप अपना उत्तर लिखेंगे तो उस उत्तर को लिखने का तरीका वो होगा आपका। मैं यहाँ से आपको चीज़ें समझा सकता हूँ, उस उत्तर लेखन में सुधार करवा सकता हूँ कि कैसे सुधारा जा सकता है, लेकिन वहां पे जाके उत्तर किसको लिखना होगा वो आपको लिखना होगा। अब उत्तर लेखन में आप क्या लिखते हैं वो सब चीज़ें, ऐसी चीज़ें अगर होंगी जहां पे एग्जामिनर को, जो आपकी कॉपी चेक करेगा, उसको कम मेहनत करनी पड़ेगी, इसका मतलब वो आपको ज़्यादा नंबर देगा। लेकिन आपने सोचो सिर्फ बहुत सारे निबंध जैसा आपने आंसर लिख दिया है जिसमें कोई डायग्राम नहीं है Geography में और कोई फ्लो चार्ट आपको देखने को नहीं मिल रहा है अपनी कॉपी में, तो उस एग्जामिनर के लिए बहुत बोरिंग टास्क हो जाती है कि यार ये इतना सारा उसको पढ़ना है। और यही चीज़ अगर आपने इस डायग्राम से या ऐसे फ्लो चार्टों से उसको बता दी तो उसको समझ में आएगा कि हाँ, एक तो आपको आता है और आपका जो दर्शाने का तरीका है वो भी काफ़ी अच्छा है, इससे वो काफ़ी सुगमता से वो आपके आंसरों को, आपके उत्तर को पढ़ पाएगा। तो आपकी कॉपी में फिर से एक और डायग्राम ये आ जाना चाहिए आप, क्या सूर्य की परतें। अब सूर्य की परतें में सबसे पहले हम चलते हैं कोर, जिसको क्रूड भी कहते हैं या जिसको कहा जाता है कोर, कोर नाम से जानी जाती है। हमको पता है यहाँ पे तापमान क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा। बहुत ज्यादा तापमान की वजह क्या है, क्या कारण है, यहाँ पे कौन सी अभिक्रियाएं हो रही हैं, यहाँ पे नाभिकीय अभिक्रियाएं हो रही हैं। नाभिकीय अभिक्रियाएं क्या, आपको याद होगा हमने बात करी थी कि हाइड्रोजन किसमें बदलती है, हीलियम में बदलती है। तो वो जो हाइड्रोजन और हीलियम में बदल रहा होगा वो सब यहाँ पे हो रहा होगा। आप बीच में देख पा रहे होंगे, बीच में यहाँ पे तापमान सर्वाधिक है, तो यही क्या है, कोर है। सर्वाधिक गर्म भाग होता है किसका, ये सूरज का, और ये सूरज के एकदम केंद्र के बिल्कुल पास में आपको देखने को मिलेगी, इसलिए इसको सूरज का आंतरिक भाग कहा जाता है।
इतनी गर्म क्यों है? क्यों कारण क्या है? नाभिकीय अभिक्रिया है। नाभिकीय अभिक्रियाओं में यहाँ पे क्या हो रहा होगा? हाइड्रोजन किसमें बदल रही होगी? हीलियम में बदल रही होगी। और यहाँ पे सर्वाधिक तापमान वाला क्षेत्र रहा होगा। अगर इसका डायग्राम बनाना है तो आप कैसे बनाओगे अपनी कॉपी में? ये थ्री डी डायग्राम है, मेरे को पता है आप नहीं बना पाएंगे। केंद्र और केंद्र के आसपास वाला जो क्षेत्र है वो क्या होगा? वो होगा कोर। ऐसे डायग्राम आपकी कॉपी में होने चाहिए। ये सिर्फ एक रिप्रेजेंटेशन मॉडल है जिसमें आपको ये बताया गया है कि थ्री डी में अगर आप सूरज को देख रहे हैं, उसको एक पीस आपने निकाल लिया, सूरज का एक हिस्सा आपने निकाल लिया, एक चौथाई, और तीन चौथाई हिस्से को आप देखेंगे तो ये आ, केंद्र है और केंद्र के बिल्कुल पास में जिस क्षेत्र में सबसे अधिक तापमान आपको देखने को मिल रहा है वो क्या होगी? वो होगी क्रोड या कोर। आगे की ओर चलते हैं। पहली, पहला हमने आंतरिक पढ़ी जिसका नाम था कोर। दूसरा हम पढ़ते हैं विकिरण, विकिरण क्षेत्र या जिसको कहा जाता है रेडिएशन जोन। विकिरण, विकिरण क्या होता है? विकिरण एक साधन है, विकिरण एक तरीका है जिससे क्या होगा, ऊष्मा को एक जगह से कहाँ पहुंचाना है हमको, दूसरी जगह पहुंचाने के लिए हम काम में लेते हैं विकिरण। रेडिएशन आप समझते हैं, बहुत नॉर्मली हम बोलते थे नेटवर्क, नेटवर्क होते हैं मोबाइल के नेटवर्क आसपास, उसमें क्या होता है, रेडिएशंस होते हैं। तो वो रेडिएशन क्या करते हैं, कोई भी ऊष्मा जो है उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं। ऊष्मा भी क्या एक प्रकार की ऊर्जा है, ऊर्जा को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम कौन करते हैं, विकिरण करते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, ऊर्जा विकिरण के माध्यम से स्थानांतरित होगी। क्या होगी, ऊर्जा क्या हो रही है यहाँ पे, स्थानांतरित। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ना, क्या हो रही है, स्थानांतरित। अब देखो ये क्यों हो रही होगी, कोर है यहाँ पे, कोर या जिसको क्रोड, यहाँ पे तापमान सर्वाधिक है। तापमान कैसे चलता है, तापमान गर्म से ठंडे की तरफ जाएगा, ठंडे से गर्म की ओर जाता है हमेशा तापमान। तो हमको पता है जो चीज गर्म है उससे तापमान धीमे धीमे क्या होना शुरू होगा, उसका तापमान धीमे धीमे कम होना शुरू होता है। तो जो चीज गर्म है वो ठंडा होना शुरू होगी। तो यहाँ पे जो ऊष्मा है, ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है, वो उत्सर्जित होना शुरू होगी। और यहाँ पे जब ऊष्मा का उत्सर्जन शुरू होगा तो वो किस रूप में, किस रूप में यहाँ पे से उत्सर्जन हो रहा होगा, वो उत्सर्जन हो रहा होगा किस रूप में, विकिरण। विकिरण के माध्यम से यहाँ पे ऊष्मा का या ऊर्जा का क्या हो रहा होगा, स्थानांतरण इस क्षेत्र से इस क्षेत्र की ओर। समझ पा रहे हैं आप? फोटोन द्वारा, एक शब्द लिखा हुआ है यहाँ पे फोटोन। फोटोन पे हम चर्चा कर लेते हैं थोड़ी सी। ये आपके वैसे तो साइंस और टेक्नोलॉजी का जब पोर्शन आएगा तब उसमें बहुत अच्छे से आप पढ़ोगे कि फोटोन क्या होता है। फिर भी मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि फोटोन क्या होता है। देखो, प्रकाश जो होता है, हम समझते हैं कि प्रकाश एकदम ऐसे सीधी लाइन है।
ये लाइन है प्रकाश की, लेकिन अगर इन रियलिटी में बात करूं तो प्रकाश ऐसे नहीं होता। प्रकाश क्या होता है? ऐसे छोटे छोटे पैकेटों में बटा हुआ होता है। आपके घर में जो लाइट है आ रही है, सूर्य से जो लाइट आ रही है, वो ऐसे छोटे छोटे पैकेटों में आपको मिलती है। प्रकाश के ये जो छोटे छोटे पैकेट आप देख पा रहे हैं, इनको आप क्या बोलोगे? फोटोन बोलोगे। क्या बोलोगे? फोटोन। प्रकाश की तरंग एकदम सीधी नहीं होती, प्रकाश की तरंग इन छोटे छोटे पैकेटों में आती है। इन छोटे छोटे पैकेटों को हम क्या नाम देते हैं? फोटोन। तो यहाँ पे जो ऊर्जा का स्थानांतरण हो रहा है वो किसके द्वारा हो रहा है? फोटोन का द्वारा। इसका मतलब यहाँ पे छोटे छोटे पैकेट आपको देखने को मिलेंगे जो इससे दूर की तरफ जा रहे होंगे। किससे दूर? कोर के से दूर की ओर। और क्यों जा रहे होंगे? क्योंकि यहाँ पे तापमान सर्वाधिक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। ये अगर आप एग्जाम में लिखते हो तो ऐसी चीजें जो आपको लगे कि हाँ यार ये इंपॉर्टेंट है और ये मेरे अलावा शायद इस एग्जामिनेशन हॉल में कोई और नहीं लिख रहा होगा, तो उसके नीचे आपको हमेशा क्या करनी है, उसके नीचे आप अंडरलाइन करो और उस एग्जामिनर को बताओ कि देखो सर मुझे ये आता है। और यहाँ पे तापमान आपको देखने को मिलेगा दो से सात मिलियन डिग्री सेल्सियस। वहां पे कितना था? पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस। और यहाँ पे तापमान गिर के कितना हो चुका है? दो से सात मिलियन डिग्री सेल्सियस। क्यों हो चुका है? क्योंकि ऊष्मा उत्सर्जित हो रही है। ये किसकी बात करी हमने? रेडिएशन जोन की या विकिरण क्षेत्र की। विकिरण क्षेत्र के बाद हम चलते हैं अगला, जो आंतरिक परतों में सब, सबसे लास्ट जो परत है उसको हम बोलते हैं संवहन क्षेत्र, या जिसको बोला जाता है कन्वेक्शन जोन। मैंने अभी आपको बताया था संवहन, संवहन भी एक प्रकार का तरीका है जिससे क्या होगा, ऊर्जा या ऊष्मा का स्थानांतरण होगा एक जगह से दूसरी जगह। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ना संवहन वाला। ये आगे जब हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना पढ़ेंगे, हम फिर से मैं इस शब्द पे आपको लेके आऊंगा संवहन क्या होता है। देखो संवहन समझने के लिए मैं समझता हूं आप सबको चाय बनानी आती होगी। चाय कैसे बनती है? चाय का ये एक पतीला है और पतीले के नीचे आपने क्या जल कर रखी है, आपने ऊष्मा का कोई स्रोत आपने उसको दिया हुआ है। ये क्या है? ऊष्मा। और ऊष्मा एक प्रकार की क्या है, हमको पता है ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है। इस पतीले में आपने क्या किया, पहले पानी डाला। जैसे आपने गैस जलाई या इसको ऊष्मा देना शुरू करा तो क्या होगा, जो नीचे वाला पानी है इसका तापमान अगर T1 है और ऊपर वाले का तापमान T2 है, तो कौन ज्यादा कौन ज्यादा हो गया होगा तापमान? नीचे से ऊष्मा आ रही है तो पहले नीचे वाला पानी गर्म हुआ होगा, तो मैं कह सकता हूं यहाँ पे T1 ज्यादा होगा किससे, T2 से।
होगा। T1 क्यों? ये जो पानी है नीचे वाला क्या हो चुका है? गर्म हो चुका है। अच्छा, हमें ये हमेशा से पता है कि गर्म चीज क्या होती है, गर्म चीज हल्की होती है और ठंडी चीज भारी होती है। जब ये गर्म चीज हल्की है तो कहाँ जाएगी? ऊपर की ओर जाएगी। भाई हल्की है तो ऊपर की ओर जाएगी, और जो भारी चीज है वो क्या होगी? नीचे की ओर आएगी। इसका मतलब क्या हुआ, जो पानी गर्म हो चुका था वो कहाँ पहुंच चुका है? ऊपर पहुंच चुका है। और जो पानी ठंडा था वो कहाँ आ चुका है? नीचे आ चुका है। ऊष्मा का प्रवाह देख पा रहे हैं आप, यहाँ पे ऊष्मा थी, यहाँ पे तापमान बढ़ा है, वो अब कहाँ पहुंच चुका है? ऊपर। फिर क्या होगा, ये नीचे आ जाएगा, फिर से इसका तापमान बढ़ेगा, ये फिर से ऊपर जाएगा, नीचे जो ऊपर जो ठंडा पानी है वो कहाँ आएगा? नीचे आएगा। क्या हो रहा है यहाँ पे? ऊष्मा का प्रवाह, ऊर्जा का प्रवाह, ऊर्जा एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित हो रही है। इसी को हम क्या बोलते हैं? संवहन। पहले हमने देखा था रेडिएशन, या जिसको मैंने कहा था विकिरण, वो भी एक प्रकार का क्या है, वह ऊष्मा को स्थानांतरण करने का साधन है। दूसरा साधन हमने देखा संवहन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं फिर से आपसे कह रहा हूं, संवहन बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इसको समझिएगा। संवहन के माध्यम से यहाँ पे भी क्या हो रहा है, ऊर्जा का स्थानांतरण हो रहा है। वहां पे तापमान दो से सात मिलियन था, यहाँ पे दो मिलियन डिग्री सेल्सियस के आसपास रह जाता है। और यहाँ पे क्या होता है, अब गैसें आयनीकृत हो रही हैं। आयनीकृत का मतलब क्या होगा, देखो फिर से थोड़ा सा केमिस्ट्री, रसायन विज्ञान की तरफ में लेके जाऊंगा आपको। आयन क्या होते हैं? आयन दो प्रकार के होते हैं, एक जिनको बोला जाता है धनायन और दूसरे जिनको बोला जाता है ऋणायन। अगर मैं अंग्रेजी में इसको बताऊं आपको तो इसको बोला जाता है कैटायन और इसको बोला जाता है एनायन। <clears throat> धन, धन मतलब प्लस का साइन, ऋण मतलब माइनस का साइन। अब समझते हैं ये होता क्या है। समझिए ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के पास कुछ इलेक्ट्रॉन होंगे, कुछ प्रोटॉन होंगे और कुछ न्यूट्रॉन होंगे। हाइड्रोजन के पास क्या होगा, कुछ इलेक्ट्रॉन होंगे, कुछ प्रोटॉन होंगे और कुछ न्यूट्रॉन होंगे। अब समझो हाइड्रोजन ने क्या किया, अपना इलेक्ट्रॉन इस हीलियम को दे दिया। हालांकि हीलियम इनर्ट गैस है, अभी हीलियम को आप छोड़ दो, हीलियम को नहीं मानते हम लोग, समझते हैं। ऑक्सीजन को दे दिया, ऑक्सीजन को दिया, यहाँ पे जो नेगेटिव था, जो ऋण का जो आपको साइन दिख रहा है वो अब कहाँ चला गया, ऑक्सीजन पे चला गया। अब हाइड्रोजन कैसा हो चुका है, हाइड्रोजन हो चुका है प्लस का, और ऑक्सीजन कैसा हो चुका है, ऑक्सीजन हो चुका है माइनस का। क्यों? क्योंकि इसने इलेक्ट्रॉन दिया और इसने इलेक्ट्रॉन लिया। यहाँ पे भी अब ये धनायन दिख रहा है आपको और ये आपको ऋणायन दिख रहा है, सिर्फ यही होते हैं आयन।
यहाँ पे बात की जा रही है आयनीकृत गैसें, और ये कौन सी गैसें होंगी? हाइड्रोजन और हीलियम। हाइड्रोजन और हीलियम यहाँ पे तापमान के कारण किसमें बदल जाती हैं? आयन में। बहुत अधिक तापमान है, अधिक तापमान में क्या होता है, बहुत सारी क्रियाएं होती हैं, बहुत सारी क्रियाएं होने के कारण इनकी जो हाइड्रोजन और हीलियम की जो कक्षा है उसमें जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होते हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। डिस्टर्ब होने के कारण कभी ये किसमें बदल जाते हैं? आयन में बदल जाते हैं। और ये कहाँ पे हो रहा होगा? ये हो रहा होगा संवहन क्षेत्र में। तो हमने आंतरिक परतें पढ़ी, हमने तीन परतें पढ़ी। पहली परत हमने देखी थी कोर, जो केंद्र के बिल्कुल पास मिलेगी, जहाँ पे तापमान सर्वाधिक है। दूसरी परत हमने पढ़ी विकिरण क्षेत्र, जिसको हमने बोला यहाँ पे विकिरण के माध्यम से ऊर्जा का स्थानांतरण हो रहा था और वहां पे तापमान आपको देखने को मिलेगा दो से सात मिलियन डिग्री सेल्सियस। तीसरी हमने बात करी संवहन क्षेत्र की। संवहन क्षेत्र में हमने पढ़ा जो तापमान है वो करीब दो मिलियन डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। ऊर्जा का जो स्थानांतरण हो रहा होगा वो कौन से माध्यम से हो रहा होगा? संवहन के माध्यम से हो रहा होगा। और यहाँ पे गैसें कैसी हो जाएंगी? आयनीकृत हो जाएंगी। ये कैसी परतें थी? ये सूर्य की आंतरिक परतें थी। अब चलते हैं सूर्य की बाहरी परतों पर। सूर्य की बाहरी परतों में सबसे पहले परत जो आपको देखने को मिलेगी जिसको बोला जाता है प्रकाश मंडल। क्या बोलते हैं इसको? प्रकाश मंडल। देखो हिंदी में हम प्रकाश बोलते हैं और इंग्लिश में हम लोग फोटो बोलते हैं। ये फोटो वो नहीं है जो आप जिसको फोटो समझते हो, हम कहते हैं हमारी फोटो क्लिक कर दो, तो ये वो वाली फोटो नहीं है। फोटो अगर आपको कहीं पे भी दिखे तो इसका मतलब क्या है? प्रकाश। प्रकाश, आपको एक शब्द याद आ रहा होगा यहाँ पे, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं पेड़ जिससे अपना खाना बनाते हैं, उसको अगर इंग्लिश में बोला जाएगा तो उसको बोला जाएगा फोटोसिंथेसिस। प्रकाश, प्रकाश मतलब फोटो। और मैं फिर आपको बताऊंगा, हमने पढ़ा था प्रकाश की जो किरणें होती हैं वो कैसे आती हैं? फोटोन में आती हैं। तो ये फोटो शब्द हमने वहां से लिया है, आप समझ पा रहे होंगे। यह है फोटोस्फेयर। यहाँ पे भी क्या हो रहा है? विकिरण हो रहा है, और यहां से हमको क्या मिलता है? प्रकाश मिलता है। तो प्रकाश की किरण किसके माध्यम से हम तक पहुंचती है? विकिरण के माध्यम से पहुंचती है। और यहाँ पे तापमान आप देखोगे सडनली बहुत कम हो चुका है, बहुत कम हो चुका है। कितना हो चुका है? बासठ सौ से सैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास हो चुका है। हालांकि पृथ्वी पर बैठ के हम देखें तो ये बहुत कम बहुत ज्यादा है, लेकिन सूर्य के मुकाबले जब पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस का तापमान था, वहां पे अगर तापमान कितना हो गया है? बासठ सौ से सैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस हो चुका है। ये थी कोर थी, और कोर के बाद ये आंतरिक परतें थी, और आंतरिक परतों के बिल्कुल तुरंत बाद आपको देखने को मिलेगा फोटोस्फेयर, या जिसको मैं कहूं प्रकाश मंडल। ये रहा प्रकाश मंडल आपको देखने को मिल रहा है। दूसरी बाहरी परतें हैं जिसको बोला जाता है वर्णमंडल, या जिसको बोलूं मैं क्रोमोस्फेयर। क्या बोल सकते हैं इसको? क्रोमोस्फेयर या वर्णमंडल। देखो वर्णमंडल की कोई, हालांकि हमारे लिए कोई खास बात नहीं है, आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि अगर ये प्रकाश मंडल है, प्रकाश मंडल से इक्कीस सौ किलोमीटर आप ऊपर जाओगे, इक्कीस सौ किलोमीटर के बाद आपको कौन सा मंडल देखने को मिलेगा? वर्ण मंडल। कौन सा देखने को मिलेगा? वर्ण मंडल।
यहाँ पे तापमान कितना था? यहाँ पे तापमान आप देखोगे बासठ सौ से सैंतीस सौ डिग्री था। अब यहाँ से सैंतीस सौ से फिर से बढ़ना शुरू हो चुका है और कितना हो गया है? सतहत्तर सौ डिग्री सेल्सियस तापमान पहुँच चुका है। इक्कीस सौ किलोमीटर ऊपर है, किससे ऊपर है? प्रकाश मंडल से। प्रकाश मंडल क्या था? प्रकाश मंडल जहाँ से प्रकाश की किरणें मिलेंगी, किसके कैसे मिलेंगी? वो विकिरण से मिलेंगी। तापमान कितना था? सैंतीस सौ के आसपास वहाँ पे मिलेगा। जैसे जैसे हम 2100 किलोमीटर ऊपर जाएँगे यहाँ पे तापमान फिर से बढ़ना शुरू हो जाएगा, जो सैंतीस सौ से सैंतालीस सौ डिग्री के आसपास आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद संक्रमण क्षेत्र, संक्रमण क्षेत्र क्या है? कोरोना और वर्णमंडल के बीच में एक क्षेत्र पाया जाता है जिसको हम संक्रमण क्षेत्र बोलते हैं। यहाँ पे तापमान सतहत्तर से पांच लाख डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाएगा। धीमे धीमे क्या हो रहा है? तापमान बढ़ रहा है। तापमान क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि नाभिकीय अभिक्रियाएँ हो रही हैं। हाइड्रोजन किसमें बदलना शुरू हो रहा है? हीलियम में बदलना शुरू हो रहा है। और लास्ट जो सबसे खतरनाक, कोरोना। कोरोना में तापमान हो चुका है पांच लाख डिग्री सेल्सियस, सबसे बाहरी परत है और इसको आप बिना अपनी नग्न आँखों से नहीं देख सकते। अगर आप इसको देखना है तो कुछ साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट आपको यूज करने पड़ेंगे अपनी आँखों पे, तब आप इसको देख सकते हो। और अगर नॉर्मली आपको देखना है तो जब सूर्य ग्रहण होता है तब आप इसको देख सकते हो। सूर्य ग्रहण के समय क्या होगा, इसके ऊपर सिर्फ बाहर वाली परत हमको देखेगी, बाकी का कुछ नहीं दिखेगा। तो जो बाहर वाली परत है वो किस नाम से जानी जाती है? कोरोना के नाम से जानी जाती है। तो दो सूर्य की दो परतों के बारे में हमने पढ़ा, आंतरिक परतें और बाहरी परतें। आंतरिक परतों में हमने कौन कौन सी पढ़ी? आंतरिक परतों में हमने तीन परतें पढ़ी। तीन परत कौन कौन सी थी आप मेरे साथ रिवाइज कर सकते हैं। तीन परतें कौन सी थी? पहली थी कोर, दूसरी थी विकिरण क्षेत्र और तीसरा था संवहन क्षेत्र। उसके बाद हमने कुछ बाहरी परतें पढ़ी। बाहरी परतों में प्रकाश मंडल, वर्ण मंडल, संक्रमण क्षेत्र और कोरोना। UPSC को अगर यहाँ से प्री का सवाल बनाना है तो UPSC आपसे यहाँ से पूछ सकती है कि सूर्य की बाहरी परतों में लगातार तापमान में वृद्धि होती है, क्या ये कथन सही है? फिर से मैं सवाल रिपीट कर देता हूं मेरा। सूर्य की बाहरी परतों में लगातार तापमान में वृद्धि होती है, क्या ये कथन सत्य है या असत्य है? तो आप कमेंट में इसका मुझे जवाब दीजिएगा कि ये कथन सत्य है या असत्य है, और कोशिश हो सके तो अपने कॉपी में इसका आंसर लिखिएगा कि ऐसा क्यों हो रहा है और कौन सी ऐसी परत है जहाँ पे तापमान में वृद्धि नहीं होती या गिरावट होती है। ये जो भी आपका आंसर है वो अपनी कॉपी में लिखना शुरू कीजिए। हमारी बात हो गई कोरोना तक, ये बात हुई सूर्य की परतों के बारे में। अच्छा, अब सूर्य में बहुत सारी क्रियाएँ होती हैं और जब सूर्य में बहुत सारी क्रियाएँ होती हैं तो उसका कुछ रिजल्ट आते हैं। जैसे आप जब पढ़ते हैं अच्छे से तो रिजल्ट क्या आएगा? आप पॉजिटिव रिजल्ट आएगा, आप एक दिन आईएएस आईपीएस बन जाएँगे। तो इसी प्रकार सूर्य में इतनी सारी जब क्रियाएँ होती हैं तो उसके बहुत सारे रिजल्ट आते हैं। तो उसमें पहला एक चीज हमको पढ़ना है सौर कलंक।
देखो <clears throat> सौर कलंक आपको किताबों में बहुत अच्छे से नहीं मिलता है और ये अभी करंट में भी था। अभी आप जब करंट अफेयर्स जब पढ़ना शुरू करेंगे तब आप पाएंगे समसामयिकी में कि सौर कलंक अभी न्यूज़ में था, अभी इसके कुछ फोटोज हमको मिले हैं तो इस कारण ये न्यूज़ में था। सौर कलंक या इनको बोला जाता है सन स्पॉट्स। सन स्पॉट्स क्या होते हैं? देखो गर्ल्स बहुत अच्छे से समझ पाएंगी ये बात कि जब धूप में जाते हैं तो स्किन पे कुछ स्पॉट्स हो जाते हैं जिनको हम जनरली बोल देते हैं कि हमारे स्पॉट्स हो गए। ऐसे sun की स्किन पे क्या होते हैं, स्पॉट्स हो जाते हैं। अब हम ये कह सकते हैं कि सर हमारे जो स्पॉट्स होते हैं हमारी स्किन पे, वो तो वजह क्या है उसकी, sun है, sun की गर्मी के कारण हम पे वो हो पा रहे हैं। अब sun से भी ज्यादा गर्म क्या है जिससे sun पे की स्किन पे स्पॉट हो पा रहे हैं? देखो sun से ज्यादा गर्म कुछ नहीं है। समझो यहाँ पे क्या, कैसे बना सूर्य? सूर्य बना निहारिका से। जब निहारिका बन रही थी तो बहुत सारे धूल के कण थे, उन धूल के कणों में क्या हो सकता है, कुछ खनिज हो सकते हैं। अच्छा, खनिज, कुछ खनिज ऐसे हो सकते हैं जिनमें चुंबक का कुछ तत्व पाया जाता हो। कुछ खनिज कैसे हो सकते हैं जिसमें चुंबक का कुछ तत्व पाया जा सकता हो। ऐसे खनिजों के कारण क्या होता है, ग्रह में या तारे में या उपग्रहों में कुछ चुंबकीय अवधारणाएं या कुछ चुंबकीय प्रॉपर्टीज उनको मिल जाती हैं। इसी प्रकार जब सूर्य बना तो सूर्य के पास जो धूल के कण थे और इतना गर्म हुआ ये, तो क्या हुआ, इसके पास भी कुछ चुंबकीय तत्व इसके पास पहुंच गए। और ये चुंबकीय तत्व कई बार क्या होता है, बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं, बहुत मजबूत हो जाते हैं। जब मजबूत हो जाते हैं तो जो ऊष्मा का उत्सर्जन होना चाहिए था उस ऊष्मा को उत्सर्जित नहीं होने देता है, अपने साथ उसको पकड़ लेते हैं। जब अपने साथ पकड़ लेते हैं तो सतह पे क्या होता है, गर्मी नहीं आ पाती। सतह पे गर्मी नहीं आ पाती तो आपको दिख रहा है ब्लैक ब्लैक कलर के जो स्पॉट है, काले रंग के जो स्पॉट है, ऐसे स्पॉट हमको दिखाई देते हैं और इन्हीं को हम क्या कहते हैं, सन स्पॉट या सूर्य कलंक। इनका तापमान आसपास वाले जो क्षेत्र होते हैं उससे कितना कम आपको देखने को मिलेगा, 1500 डिग्री सेल्सियस कम देखने को मिलेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कैसे होते हैं, अस्थायी होते हैं। अस्थायी क्यों सर, अभी तो आपने बताया कि चुंबक की जो चुंबकत्व है वो इन पे आ जाएगा, तो वो ऐसा थोड़ी हो सकता है अस्थायी हो। देखो बच्चों क्या होता है, जब एनर्जी, जब ऊष्मा का लगातार प्रवाह हो रहा है, थोड़े टाइम तक तो वो उसको पकड़ के रख सकता है, लेकिन ज्यादातर टाइम उसको नहीं पकड़ पाएगा वो बहुत देर तक। तो एक समय बाद क्या होगा, वो उससे छूट के बाहर निकल जाएगा। तो वो यहाँ पे हो रहा है सन स्पॉट्स पे। चुंबकीय क्षेत्र क्या हो गया, अधिक मजबूत हो गया। और इसका जो समय सीमा होती है वो करीब कितनी होती है, एक सौर कलंक आपको कितने वर्षों तक देखने को मिलेगा, 22 वर्षों तक देखने को मिलेगा। और इसी को क्या बोलते हैं, सौर कलंक चक्र में देखने बोलते हैं इसको। तो समझ पाए आप सन स्पॉट कैसे बनते हैं और सौर कलंक कैसे बनते हैं। पृथ्वी पे भी हम पाएंगे कि पृथ्वी पे भी कुछ चुंबक की ऐसी विशेषता है जो पृथ्वी में पाई जाती है, लेकिन सूर्य में जो चुंबक की विशेषता है उस कारण क्या मिलते हैं आपको, सौर कलंक देखने को मिलते हैं, सौर सन स्पॉट्स आपको देखने को मिलेंगे।
अगेन फिर से इंपॉर्टेंट है, जब हम पृथ्वी के वातावरण की बात करेंगे फिर से ये आएंगी सौर पवनें, इनको कहा जाता है सोलर विंड्स। सोलर विंड्स क्या होती हैं? देखो हमने पढ़ा है आ, आ, अवस्था जो होती है पदार्थ की वो तीन प्रकार की होती हैं, कौन कौन सी? ठोस, द्रव और गैस। लेकिन चौथी अवस्था आप पढ़ोगे तो वो होती है प्लाज्मा। हाइड्रोजन और हीलियम गैस जब इतने अधिक तापमान में रहती हैं तो वो किस में बदल जाती हैं? वो बदल जाती हैं प्लाज्मा में। और प्लाज्मा की एक धारा जब उस गुरुत्वाकर्षण बल, जो सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल है वो उनको नहीं पकड़ पाता है, तो प्लाज्मा की एक धारा सूर्य से दूर की तरफ जाने की कोशिश करती है, उसी को आप क्या कहोगे? सोलर विंड्स कहोगे। क्यों सूर्य से दूर जाने की कोशिश करेंगे? देखो दूर कौन जा सकता है? जिसके पास अधिक ऊर्जा हो। और ऊर्जा कैसे होगी? यहाँ पे ऊष्मा के कारण ऊर्जा होगी। इसका मतलब हमने बात करी थी कि पतीले में पानी गर्म होगा, गर्म पानी ऊपर आएगा और ठंडा पानी नीचे की ओर जाएगा। जब पानी अधिक गर्म हो गया, 100 डिग्री सेल्सियस से पानी अधिक हो गया, तो अब क्या वो पतीला उसको रोक पाएगा? नहीं। अब वो क्या हो गया? गैस में बदल चुका है, और गैस में बदलने के कारण वो वाष्प बन के ऊपर की ओर उड़ जाएगा। यहाँ पे भी ऐसे ही हो रहा है। हाइड्रोजन और हीलियम जब तक गैस थी तब तक सूर्य का गुरुत्वाकर्षण उसको रोक पा रहा था, लेकिन जैसे ही ये गैस किस में बदली? प्लाज्मा में बदली, तो क्या होगा? सूर्य का गुरुत्वाकर्षण अब उसको रोक नहीं पाएगा, और जब नहीं रोक पाएगा तो क्या होगा? सूर्य से दूर की ओर जाना शुरू हो जाएंगी। और क्यों ये दूर की ओर जा रही है? क्योंकि इनका क्या अधिक है? बहुत तापमान इनका अधिक है, तो ये क्या होती है? अत्यधिक गर्म होती हैं, और सूर्य का गुरुत्वाकर्षण इनको बांधे नहीं पाता। इस कारण क्या निकलती है? सूर्य से सौर पवनें देखने को मिलेंगी। ये आगे जब हम ग्रह और पृथ्वी पढ़ेंगे तो बहुत कम में आएगा, है ना, तो आपको पता होना चाहिए सौर पवन क्या होता है। इसके बाद बात करें ध्रुवीय ज्योतियां। मैं कल आपको बता रहा था कि भूगोल आपको क्या करेगा, भूगोल आपको ये बता देगा कि आपको कहाँ कहाँ घूमने जाना है, है ना। भूगोल पढ़ने का एक ये बहुत अच्छी बात होती है कि आपको पता लग जाता है दुनिया में कौन कौन सी बहुत अच्छी जगह हैं। तो उन्हीं अच्छी जगहों में से एक ये चीज़ है जो जिसको कहा जाता है ध्रुवीय ज्योतियां। हमने बात करी कि जब प्लाज्मा की धारा सूर्य से निकलती है तो सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल उसको नहीं रोक पाता, और ये जब निकलती हैं और बहुत दूर तक जब ये चली जाती हैं तो कई बार क्या होता है, पृथ्वी के वातावरण में भी ये आ जाती हैं। पृथ्वी के वातावरण में बहुत सारी गैसें हैं, जब ये बहुत सारी गैसें उन बहुत गर्म हाइड्रोजन और हीलियम से जब रिएक्शन करती हैं, जब क्रिया और अभिक्रियाएं करती हैं, तो किसका निर्माण होता है? ध्रुवीय ज्योतियों का, या इनको कहा जाता है अरोरा। सौर ज्वाला के आवेशित कण पृथ्वी के वायुमंडल में पहुंचते हैं तथा विभिन्न गैसों के साथ क्या करते हैं ये क्रिया। यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट शब्द है वो है ये आवेशित।
कैसे कण होने चाहिए वो? आवेशित। आवेशित मतलब उनमें क्या होना चाहिए? वो आयनीकृत होने चाहिए। वो या तो प्लस के होने चाहिए, ऋणायन होने चाहिए, या <clears throat> आ, आ, क्या होने चाहिए? धनायन होने चाहिए। अगर वो नहीं है तो क्रिया नहीं हो पाएगी। तो ये बात अच्छे से ध्यान रखना। तो ज्वाला के कौन से कण होते हैं? ये आवेशित कण होते हैं, जो कहाँ पे पहुंचेंगे? पृथ्वी के वायुमंडल में पहुंचेंगे। और पृथ्वी के वायुमंडल में पहुंचने के साथ जो गैसें हमारी, जैसे नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, आर्गन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, इन सबसे क्या होंगी? बहुत सारी क्रिया अभिक्रियाएं होंगी। और क्रिया अभिक्रिया जब होंगी तो क्या बनेंगी? ध्रुवीय ज्योतियां, या इनको कहा जाता है अरोरा। बहुत खूबसूरत होती है, ये आप देख पा रहे हो, इनकी फोटो है, ये ध्रुवीय ज्योतियां। ये ऐसा लगता है कि आकाश में भगवान क्या कर रहे हैं, कोई पेंटिंग कर रहे हैं, स्काई पे कोई पेंटिंग कर रहा है, तो इस प्रकार की दिखती हैं। UPSC अगर क्वेश्चन पूछना है उसको तो मैच द फॉलोइंग में ये क्वेश्चन पूछ सकती है कि उत्तरी क्षेत्र में या उत्तरी ध्रुव पे जो ध्रुवीय ज्योतियां बनती है वो किस नाम से जानी जाती है? उनको बोला जाता है अरोरा बोरियोलिस। क्या बोला जाता है? अरोरा बोरियोलिस। और ये कहाँ बनेगी? उत्तरी ध्रुव पे। और जो दक्षिणी ध्रुव पे बनती है उनको क्या बोला जाता है? अरोरा ऑस्ट्रेलिस। याद करने का बहुत अच्छा तरीका है। ऑस्ट्रेलिया कौन से ध्रुव के निकट है, उत्तरी ध्रुव के या दक्षिणी ध्रुव के? तो हमको पता है सर ऑस्ट्रेलिया दक्षिणी ध्रुव के निकट है। दक्षिणी ध्रुव पे जो ध्रुवीय ज्योतियां बनेंगी उसका नाम क्या होगा? अरोरा ऑस्ट्रेलिस। और जो उत्तरी ध्रुव पे अरोरा बोरियोलिस। बहुत इजी। और ये सिर्फ कहाँ पे बनेंगी? ये ध्रुव या ध्रुव के आसपास वाले क्षेत्रों में बनेंगी। ऐसा क्यों होता है मैं आपको बताऊंगा जब हम पृथ्वी को बारे में पढ़ेंगे, लेकिन अभी आपको समझ में आनी चाहिए कि ध्रुवीय ज्योतियां क्या होती हैं और ये कहाँ पे बनती हैं और इनके नाम क्या-क्या होते हैं। फिर से बताऊंगा कौन से कण होने चाहिए, आवेशित कण होने चाहिए। इसके बाद हम बात शुरू करेंगे हमारी ग्रहों के बारे में। ग्रह जिनको प्लैनेट्स भी कहते हैं, मैंने आपको बताया था तारे के चारों ओर क्या करते हैं, ये परिक्रमा करते हैं। और हमारे पास कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह। और कितने बौने ग्रह हैं? पांच बौने ग्रह हैं। आठ ग्रहों के नाम मेरे को पता है, आपको पता होंगे, नहीं पता है तो आज अपने जो छोटा भाई है या छोटी बहन है जो कक्षा पाँच छः सात में पढ़ रहे हैं उनसे पूछ लीजिएगा, वो आपको बता देंगे। नहीं तो StudyIQ की वो किताब जो है वो आप खरीद ही रहे हैं, उसमें बहुत अच्छे से डायग्राम बनाया हुआ है जो आपको याद करा देंगे। <clears throat> आज के लिए इतना काफ़ी है। हमने बहुत सारी चर्चा करी, हमने सूर्य की बहुत सारी परतों के बारे में जाना, सूर्य के बहुत सारी अवधारणाओं के बारे में जाना, सूर्य में क्या-क्या होता है वो सब जाना। ये बहुत छोटे संक्षिप्त रूप में आपके पास होने चाहिए। मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, geography में या किसी भी सब्जेक्ट में क्या होता है, नोट्स हम बनाते हैं जो UPSC की परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नोट्स बनाते टाइम आप हमेशा ये याद रखना, ये जो नोट्स नोट्स होने चाहिए आपके, ये कैसे नोट्स होने चाहिए, होने चाहिए शॉर्ट नोट्स, छोटे नोट्स इनको कहते हैं। और इनका अनुपात आपके पास करीब करीब इतना होना चाहिए दस अनुपात एक। अब ये दस अनुपात एक मतलब आज मैंने आपको पचास स्लाइड पढ़ाई, कितनी स्लाइड पढ़ाई मानो? पचास स्लाइड। इन पचास स्लाइडों से आपने जो नोट्स बनाए अपने, आपने किताब पढ़ी, आपने एनसीईआरटी की किताब पढ़ी, आपने जो मैंने समझाया वो लिखा, इससे मानते हैं आपके करीब करीब कितने भर चुके हैं, आपकी कॉपी में भरे हैं दस पेज। तो जब आप अपने शॉर्ट नोट्स बनाएंगे उसका कितना पेज में होना चाहिए, वो सिर्फ होना चाहिए एक पेज में। इसका मतलब आपकी जो कॉपी है, जो आप क्लास के टाइम पे नोट जिसमें कर रहे हैं, या जब आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं, या कोई भी आप किताब जब पढ़ रहे हैं, जब उससे कुछ नोट डाउन आप कर रहे हैं, तो उसका जितना भी होगा उसको बटा दस करके इतने आपकी शॉर्ट नोट्स होने चाहिए। शुरू शुरू में नहीं बनेंगे। आप ये सोचो कि मैं आज से ये कोशिश करूं कि मैंने को दस पेज लिखे हैं और उनको एक पेज में परिवर्तित करूं, नहीं हो पाएगा ये। वो कैसे आ पाएगा? वो अनुभव के साथ आएगा। और अनुभव ऐसा नहीं है कि वो आप चार अटेम्प्ट दे लो या तीन अटेम्प्ट दे लो उसके बाद अनुभव होगा, नहीं। जितनी बार आप UPSC के पिछले सालों के पेपर देखेंगे, जितनी बार आप UPSC का सिलेबस देखेंगे, आपको समझ में आएगा कि यहाँ से हर बार सवाल पूछता है, यहाँ से ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें, तो वो आप ये कहाँ लिखोगे? अपने शॉर्ट नोट्स में लिखोगे। बाकी सब चीज़ें यहाँ पे कोई भी सेंटेंस नहीं होने चाहिए, बड़े बड़े वाक्य नहीं होने चाहिए, यहाँ पे बहुत छोटे छोटे शब्द होने चाहिए, चित्र होने चाहिए, फ्लो चार्ट होने चाहिए, डायग्राम होने चाहिए, सिर्फ वो चीज़ें आपकी होंगी नोट्स में, शॉर्ट नोट्स में। तो इस तरीके से आपको क्या बनाने हैं, अपने नोट्स बनाने हैं। तो अपनी दो क्लास हो चुकी है, दो क्लास के नोट्स आपके पास होने चाहिए। आज के लिए इतना काफ़ी है। कल हम लोग यहीं से शुरू करेंगे, ग्रहों के बारे में हम पढ़ेंगे, सारे ग्रह हम पढ़ेंगे एक एक करके, और पृथ्वी पे पहुंचेंगे और पृथ्वी के बारे में फिर पढ़ना हम लोग शुरू करेंगे। तो हम लोग खगोलीय भूगोल पढ़ रहे हैं जैसा कि आपको पता है। आज के लिए थैंक यू वेरी मच. आशा करता हूं कि आपको क्लास बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही अगर आपको एक कोर्स बाय करना है, अगर नहीं कहूँगा मैं यहाँ पे क्योंकि आपको एक कोर्स बिल्कुल खरीदना चाहिए। इस कोर्स की जितनी भी विशेषताएं वो आप यूट्यूब चैनल पे देख ही सकते हैं, बहुत सारी विशेषताएं। ये कोर्स कैसा है, एक फाउंडेशन कोर्स है और अभी तेईस तारीख इसकी लास्ट डेट है एडमिशन की। तेईस तारीख के बाद इस बैच में आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। और ये बिल्कुल आने वाले जितने भी प्रीलिम्स और मेंस एग्जामिनेशन होने वाले हैं UPSC के लिए, उस दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट बैच है। इसमें बिल्कुल बेसिक से आपको पढ़ाया जाएगा और आपको बिल्कुल पता है कि आपको कौन सा कोर्स यूज कोड यूज़ करना है। एम बी लाइव कोर्स खरीदते समय M B live code use कीजिए और यूज़ करते ही आपका जो कोर्स की प्राइस है वो कितनी हो जाएगी, मात्र अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। ये अगर आप ऐसे देखिए चौबीस महीने के लिए आपसे कितना पैसा लिया जा रहा है, अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। वो कितना है, एक हज़ार रुपये महीना बेस की कॉस्ट नहीं है। इतना तो हम अपनी पढ़ाई अपने जीवन के लिए व्यय कर सकते हैं, इसको खरीदा जा सकता है। तो बिल्कुल कोड लगाइए एम बी लाइव और जुड़िए study I Q I S foundation programme में। Thank you very much और लगातार पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.